Hey guys, Right Angle Academy में आपका फिर से स्वागत है। मैं हूं योगेश सुठवाल। आज हम एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक के बारे में बात कर, करने जा रहे हैं जो कि हर एक एग्जाम में पूछा जाता है और स्पिरिचुअल और आध्यात्मिक दृष्टि से राजस्थान के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण भी है, और वो है आपका राजस्थान के मान्य त्रिवेणी संगम। जो त्रिवेणी संगम का मतलब ये हुआ, जिस जगह पे तीन नदियां आके मिलती हैं, अपना पानी डालती हैं, उसको कहते हैं त्रिवेणी संगम। और राजस्थान में मान्य त्रिवेणी संगम है, उनकी संख्या है तीन। उनको अपन बारी-बारी से एक-एक करके देखते हैं और उनकी लोकेशन भी देखते हैं और वहां पे कौन-कौन सी नदियां आके मिलती हैं उनकी बात करते हैं। तो सबसे पहले अपन बात करने वाले हैं रामेश्वर धाम की। रामेश्वर धाम की अपन बात करने वाले हैं जो कि सवाई माधोपुर में है। अब वो संगम होता कैसे है? अब यहां से मध्य प्रदेश से आपको पता है निकलती है कौन सी, चंबल नदी, और यह चंबल नदी आपकी मिलती है कहां पे, यमुना में जाके। चंबल नदी की बात कर रहे हैं। अब चंबल नदी में ही सवाई माधोपुर में एक नदी आके मिलती है, कौन सी, बनास नदी। खमनोर की पहाड़ियों से बनास नदी निकलती है और इस प्रकार से प्रवाहित होती हुई यहाँ पे मिलती है कौन सी नदी, बनास नदी। अपन इसका नाम भी लिखते जाते हैं। ये नदी है आपकी कौन सी, बनास नदी। ये हो गई आपकी चंबल नदी। अब इसी जगह पे कौन सी ये वाली जगह है, इस पे एक नदी मध्य प्रदेश की तरफ से, मध्य प्रदेश की डायरेक्शन से, सदर्न दक्षिण दिशा से आकर मिलती है। तो यहाँ पे तीन नदियां, एक नदी हो गई आपकी चंबल, दूसरी हो गई बनास और तीसरी नदी हो गई कौन सी आपकी सीपी नदी। तो ये तीनों नदियां आके मिली तो इस जगह पे एक त्रिवेणी, त्रिवेणी मतलब तीन नदियों का संगम बना, कंजंक्चर बना। तो अब इस संगम का नाम है यहाँ पे कौन सा, रामेश्वर, रामेश्वर संगम। एक, एक हो गया कौन सा अपना रामेश्वर संगम। दूसरे अपन त्रिवेणी संगम की बात करें जो कि बनास नदी से ही संबंधित है, जो कि आपकी बनास नदी से ही संबंधित है। तो एक तो हो गई कौन सी यहाँ पे बनास नदी, दूसरी यहाँ पे कौन सी नदी हो गई, बेड़च नदी। ये नदी कौन सी है आपकी, बेड़च। और तीसरी नदी आके बनास नदी में यहां पर मिलती है, कौन सी नदी, यहां पे एक नदी और मिलती है मेनाल, मेनाल नदी। और कौन सी जगह पे मिली, इस जगह पे। तो तीन नदियां कौन कौन सी हो गई यहाँ पे, एक नदी तो हो गई आपकी बनास नदी, एक नदी बनास, दूसरी आपकी मेनाल और तीसरी बेड़च।
तो इस जो त्रिवेणी संगम यहाँ पे बना बनास, बेड़च और मेनाल के संगम से, उसका नाम है आपका बींगोद। उसका नाम है आपका क्या? बींगोद नाम से। अब बींगोद नाम का जो त्रिवेणी संगम है वो आता है आपका भीलवाड़ा जिले में। कौन सा जिला? भीलवाड़ा जिले में। और इसकी बात करें रामेश्वर जो ना आपका त्रिवेणी संगम है पहला वाला, वो आता है आपका कहां पे? सवाई माधोपुर में। सवाई माधोपुर में। तो इस प्रकार से कौन सी दो त्रिवेणी संगम हो गए, पहला हो गया आपका रामेश्वर, दूसरा हो गया आपका बिंगोद, और तीसरा जो मान्य त्रिवेणी संगम है राजस्थान का वो बनता है आपका कहां पे? वो बनता है आपका माही, सोम और जाखम नदियों के संगम से। यहां से मध्य प्रदेश से, मध्य प्रदेश के विंध्याचल श्रेणी से आपकी कौन सी नदी निकली? माही नदी। यह नदी ऊपर की तरफ प्रवाहित होती हुई कर्क रेखा को दो बार काटती हुई फिर से राजस्थान से बाहर निकलती है और गुजरात में प्रवाहित होती है। तो यह नदी कौन सी हो गई आपकी? माही नदी। माही नदी। अब माही नदी में दो नदियां और आके मिलती है। यहां पे एक नदी आके मिलेगी कौन सी? सोम नदी। यह आएगी आपकी कहां से? उदयपुर से। उदयपुर से आपकी सोम नदी आके मिली। दूसरी नदी आके मिली यहां पे प्रतापगढ़ से, कौन सी? जाखम नदी। यह हो गई आपकी प्रतापगढ़ से, प्रतापगढ़ से। तो तीन नदियां माही, सोम और जाखम, इन तीनों का संगम यहां पे बना इस जगह पे, जिसको कहते हैं सुप्रसिद्ध आपका बेणेश्वर धाम। बेणेश्वर धाम, बेणेश्वर धाम। ये हो गया आपका तीसरे नंबर का त्रिवेणी संगम। तो इस प्रकार से राजस्थान में जो मान्य त्रिवेणी संगम है, जो त्रिवेणी संगम है आपके मान्य, वो हो गए आपके तीन। कौन कौन सी? एक तो रामेश्वर हो गया पहले नंबर पे। कौन कौन सी नदियां मिलेंगी? एक तो बनास आपकी, सीपी और आपकी चंबल नदी। दूसरा त्रिवेणी संगम हो गया आपका बींगोद, किस नदी पे? बनास, मेनाल और बेड़च के संगम पे, यहाँ पे बींगोद जो कि आपका भीलवाड़ा में है। और तीसरा त्रिवेणी संगम है आपका बेणेश्वर धाम, एक तो माही नदी, सोम नदी और जाखम। माही, सोम और जाखम तीनों के संगम पर यहाँ पे बेणेश्वर धाम मिला। इस प्रकार से राजस्थान में तीन मान्य त्रिवेणी संगम है। Thank you, thank you so much.